हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम Bihar Board class twelve के फिजिक्स से कुछ इंपॉर्टेंट Objective Question लेकर आए हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ संयोजक तार बनाने के लिए सर्वाधिक उत्तम है? हमारा पहला ऑप्शन है नाइक्रोम, टंगस्टन, तांबा या मैंगनीज। तो इसमें हम क्या बताएंगे, सबसे बेस्ट कौन सा होता है इसमें से? तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयताकार टुकड़े की भुजाओं की माप दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर एवं चार सेंटीमीटर है। इसके समांतर सतहों के बीच अधिकतम और न्यूनतम प्रतिरोध का अनुपात होगा four is to one, three is to one, two is to one, six is to one. इसमें आप इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number A, four is to one. Next question है, फ्यूज तार किस पदार्थ से निर्मित होती है? तांबा, टंगस्टन, लेड टिन मिश्र धातु या नाइक्रोम। तो हम जानते हैं ना, फ्यूज तार लेड टिन मिश्र धातु से निर्मित होती है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो सेलों का विद्युत वाहक बल क्रमशः ई वन एवं ई टू है तथा आंतरिक प्रतिरोध क्रमशः आर वन एवं are to है। इन सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, इनका समतुल्य विद्युत वाहक बल होगा। तो इसका समतुल्य विद्युत वाहक बल क्या हो जाएगा, दोनों का एड हो जाएगा ना, तो E one plus E two हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, option number B. Next question है, तीन प्रतिरोधक जिनमें से प्रत्येक का प्रतिरोध आर है, भिन्न भिन्न तरीकों से संयोजित किए गए हैं, इनमें से कौन प्राप्त नहीं हो सकता है? तीन आर है ना, तो इसे या तो समांतर में जोड़ सकते हैं, श्रेणी में जोड़ सकते हैं, या दो समांतर एक श्रेणी या दो श्रेणी एक समांतर में जोड़ सकते हैं। इन तार चार तरीकों से हम जोड़ सकते हैं। तो ऐसा करने से हमें थ्री आर भी मिलेगा, आर बाई थ्री भी मिलेगा और टू आर अपॉन थ्री भी मिलेगा, बट हमें टू आर बाई फोर नहीं मिलेगा। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा B, two R by four. Next question है हमारा, एक दस ओम तार की लंबाई को खींचकर तीन गुना लंबा कर दिया जाता है, तार का नया प्रतिरोध होगा। तीन गुना किया गया है ना, तो उसके स्क्वायर का मल्टीप्लाई हो जाता है, तो हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा नाइन्टी ओम, नया प्रतिरोध नाइन्टी ओम हो जाएगा आपका। Option number C is the correct answer. Next one is, एक दो सौ बीस वोल्ट एक हज़ार वाट बल्ब को एक सौ दस स्रोत से जोड़ा जाता है, बल्ब के द्वारा खपत की गई शक्ति होगा। तो दोनों का शक्ति क्या हो जाएगा, जब शक्ति के यहाँ पे फॉर्मूला लगा देंगे और हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा अढ़ाई सौ वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किरचॉफ का प्रथम नियम सिग्मा इक्वल टू जीरो एवं द्वितीय नियम sigma R equal to sigma E क्रमशः आधारित होता है। तो कौन से संरक्षण पे, आवेश संरक्षण एवं संवेग संरक्षण पे, कि ऊर्जा संरक्षण एवं आवेग संरक्षण पे, संवेग संरक्षण एवं आवेश संरक्षण पे, कि आवेश संरक्षण एवं ऊर्जा संरक्षण पे। तो हमारा जो किरचॉफ का नियम होता है वो आवेश संरक्षण एवं ऊर्जा संरक्षण पे डिपेंड करता है। Option number D is the correct option.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तापक्रम बढ़ाने पर यदि प्रतिरोध घटता है तो वह अतिचालक होगा, अर्धचालक होगा कि विद्युत रोधी होगा कि कोई नहीं होगा। तो ताप बढ़ाने पर अगर प्रतिरोध घटे तो वो हमारा अर्धचालक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चित्र में ए का विभव टेन वोल्ट है, पृथ्वी में प्रवाही धारा होगी। जब वोल्ट टेन है तो पृथ्वी में प्रवाही धारा आपका क्या हो जाएगा, ten ampere, three point three ampere, minus ten ampere की जीरो एम्पियर। तो टेन एम्पियर ही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Option number A is the correct. Next question है हमारा, एक हीटर 100 बाट 220 वोल्ट के तार के बीच से दो टुकड़े पर समांतर क्रम में जोड़कर 200 वोल्ट विभवांतर के स्रोत से जोड़ा जाता है तो कितनी शक्ति प्राप्त होती है? चालीस बाट, पचास बाट, पच्चीस बाट, दो सौ बाट। इसमें शक्ति का फॉर्मूला लगाएंगे, हमारा करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा चालीस बाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है मीटर ब्रिज, बट इसमें फिगर तो दिया नहीं गया तो हम इसे सोल्व नहीं कर पाएंगे, तो हम अपने और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है व्हीटस्टोन ब्रिज में, नेक्स्ट है व्हीटस्टोन ब्रिज में भूचा प्रतिरोध पी क्यू आर एवं एस को तो संतुलित स्थिति में, व्हीटस्टोन ब्रिज में संतुलन स्थिति कब होता है? जब पी अपॉन क्यू है जो आर अपॉन एस के इक्वल होता है ना, तो इसमें आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है एक धातु का घनत्व डी एवं विशिष्ट प्रतिरोध रो है, इसमें एक तार बनाना जिसकी लंबाई एल प्रतिरोध आर है, तो धातु को कितना द्रव्यमान चाहिए? तो इसका आप फॉर्मूला लगा सकते हैं, इसमें क्या आ जाएगा, rho L square D upon R, option number A आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको एक एक ओम का तीन प्रतिरोध दिया गया है, इनके संयोजन से न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त किया जा सकता है। सबसे न्यूनतम कब होगा? जब उसको समांतर क्रम में जोड़ेंगे, one upon R one upon R करके, तो आप इसमें करेक्ट आपका हमारा करेक्ट इसमें क्या आ जाएगा, one by three ohm, D answer आपका करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है दिए गए चित्र में ए तथा बी के बीच समतुल्य प्रतिरोध है, ए और बी के बीच समतुल्य प्रतिरोध क्या आ जाएगा आपका, तीन तीन ओम का प्रतिरोध दिया गया है, तो आप इसे कैलकुलेट करके बताएं, इसमें आपका वन ओम सही आ जाएगा, one by three plus one by three plus one by three add करिएगा तो आपका वन आ जाएगा। Option number A is the correct. Second है एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है, एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध क्या होता है, शून्य, अनंत, पचास हजार ओम, इनमें से कोई नहीं। तो शून्य होता है कि अनंत होता है, यही में कंफ्यूजन होता है ना ज़्यादातर। हाँ, तो आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध है जो अनंत होता है।
नेक्स्ट है, आर के किस मान के लिए धारा आई महत्तम होगा? धारा आई इसमें ग्रेड करना है तो आर का इसमें क्या वैल्यू होना चाहिए? तो स्मॉल are का वाई फोर होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आदर्श आमीटर का प्रतिरोध। आदर्श आमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? शून्य की बहुत कम की बहुत अधिक की अनंत। तो ए या डी में से कौन सा होगा? इसमें आपका ए आ जाएगा, शून्य होता है। आदर्श आमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। नेक्स्ट है, एक प्रतिरोधक का प्रतिरोध आर है, यह चर प्रतिरोध की श्रेणी में है। आरंभ में दोनों के प्रतिरोध तुल्य हैं, आरंभिक कुल प्रतिरोध होगा। तो इसमें कितना कुल प्रतिरोध आरंभ में कितना हो जाएगा दोनों का? टू are आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक प्रतिरोधक का प्रतिरोध आर है, यहाँ चर आर प्रतिरोध की श्रेणी में है तथा एक सेल इसके आरे लगा है। आरंभ में दोनों के प्रतिरोध तुल्य है। चर प्रतिरोध का मान एक समान दर से कम किया जाता है। परिपथ का धारा घट जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ते बढ़ते एक अचर मान को प्राप्त हो जाएगा कि इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, बढ़ते बढ़ते एक अचर मान को प्राप्त हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिखाए गए परिपथ के बिंदुओं ए एवं बी के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। इसमें आपका आर का निकालना है तो आप इसमें से देख लीजिएगा कैसे निकलेगा। तो इन दोनों को समांतर में जोड़ेंगे, फिर इसको श्रेणी में, फिर इन दोनों को समांतर में और फिर इन दोनों को समांतर में जोड़ के आपका फिर जो फाइनल श्रेणी में जोड़ के आंसर आ जाएगा। इसमें आर आपका फाइनल आंसर होगा। कैलकुलेट कर लीजिएगा, आ जाएगा। नेक्स्ट है, परिपथ में एक्स के निम्न में से किस मान के लिए गैल्वेनोमीटर की धारा शून्य होगी? गैल्वेनोमीटर की धारा शून्य करना है तो यहाँ पे इसका वैल्यू क्या होना चाहिए? भी पढ़ा था ना व्हीटस्टोन ब्रिज में P upon Q R upon S के बराबर होता है, तो बस उसी से आप निकाल लीजिए। तो इसमें अगर पाँच से यहाँ पाँच और दस है तो यहाँ दस से बीस हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोधकता ताप गुणांक का एसआई मात्रक है। प्रतिरोधकता ताप गुणांक को किस यूनिट में हम मापते हैं? तो केल्विन पर पर केल्विन में, पर के के पावर माइनस वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि ताप का मान तीन डिग्री सेल्सियस से बढ़ा दिया जाए तो प्रतिरोधकता गुणांक क्या मान होगा? ताप अगर तीन डिग्री सेल्सियस से बढ़ेगा तो प्रतिरोधकता गुणांक आपका लगभग समान ही रहेगा ना, इसमें ज़्यादा अंतर नहीं आप आएगा। तो option number C, option C आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्विच ऑन करने के बाद एक इलेक्ट्रिक बल्ब का ताप बढ़ता है, बढ़, प्रथम बढ़ता है फिर घटता है, कि प्रथम घटता है तब बढ़ता है, कि बढ़ता है और फिर अस्थिर हो जाता है। तो स्विच ऑन करने के बाद इसका पहले बढ़ेगा और फिर अस्थिर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, हंड्रेड वाट हीटर के द्वारा उत्पन्न ताप दो मिनट में किसके बराबर होता है? तो यहाँ पे आप ताप का फॉर्मूला लगा देंगे ना, तो इसका फॉर्मूला लगाने पर आंसर आ जाएगा बारह गुना दस के पावर तीन जूल के, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक हज़ार वाट हीटर दो सौ तीस वोल्ट से चिन्हित है, उसका प्रतिरोध क्या है? तो जब वाट दिया हुआ है, वोल्ट दिया हुआ है, तो आप यहाँ से आर निकाल सकते हैं। तो इसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा, fifty two point nine ohm. Next है, निम्नलिखित में से कौन संबंध धारा घनत्व कहलाता है? धारा घनत्व का इसमें से क्या फॉर्मूला होता है? तो आई अपॉन ए होता है ना, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिए गए परिपथ में धारा है, इसमें से धारा निकालना है। यहाँ पे आपका इतना 4.8 दिया हुआ है वोल्ट और इधर तीन प्रति ओम दिया हुआ है प्रतिरोध, तो तीनों प्रतिरोध का पहले समतुल्य निकाल देंगे, तीन और छः को समांतर में जोड़ के और इसको फिर श्रेणी में जोड़ देंगे, है ना, और फिर दोनों को इससे धारा वाला ओम के नियम का फॉर्मूला लगा देंगे तो आपका धारा आ जाएगा, option D two O two ampere आपका करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट है, एक रॉड का प्रतिरोध एक ओम है, यह वर्ग के रूप में मोड़ा गया है, मिलने वाले कोने के पार प्रतिरोध क्या होगा? अगर एक ओम का प्रतिरोध इस तरह से स्क्वायर में ऐड करेंगे तो कोना पे प्रतिरोध इसका क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन सिक्सटीन ओम हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हमारे पास तीन बल्ब चालीस, साठ और सौ वाट के हैं, इनमें सबसे कम प्रतिरोध किसका होगा? तो प्रतिरोध है जो वाट का क्या होता है, समानुपाती होता है कि रिवर्स होता है? हाँ, तो समानुपाती होता है, जो ज़्यादा वाट होगा उसका कम प्रतिरोध होगा ना, तो रिवर्स होता है, सॉरी, तो इसमें आपका सी ऑप्शन आ जाएगा। एक चार किलो वाट का बॉयलर दो घंटे प्रतिदिन उपभोक्त किया जाता है, तीस दिनों में उपभोक्त विद्युत ऊर्जा का मान बताएँ। तो चार किलो वाट का बॉयलर है, दो घंटा प्रतिदिन यूज किया जाता है, तो तीस दिन में कितना यूज किया जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे ना, तो दो सौ चालीस आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, एक आठ सौ छत्तीस वाट का हीटर एक लीटर पानी गर्म करने के लिए दस डिग्री सी से चालीस डिग्री सी तक कितना समय लेगा? तो इसमें आप टाइम कैलकुलेट कर दीजिएगा तो डेढ़ सौ सेकंड आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, एक किलो वाट आवर किसके बराबर होता है? एक किलो वाट में कितना होता है आपका जूल? तो तीन दशमलव छः गुना दस के पावर छः जूल, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध होता है, तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिरोध होता है? पचास हजार ओम।
नेक्स्ट है, दस एम्पियर की धारा एक तार से दस सेकंड तक प्रवाहित होती है। यदि तार का विभवांतर पंद्रह वोल्ट हो तो किया गया कार्य होगा। इसमें कार्य हम निकाल लेंगे ना, टाइम दिया हुआ है, वोल्ट दिया हुआ है, ए भी दिया हुआ है, तो इससे आप कार्य को निकाल सकते हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा पंद्रह सौ जूल। पाँच ओम प्रतिरोध के एक तार से जिसका विभवांतर सात वोल्ट है, बीस मिनट तक प्रवाहित धारा होती है, उत्पन्न ऊष्मा इसमें होती है। आई स्क्वायर आर टी के फॉर्मूला से निकाल लेंगे ऊष्मा इसमें, तो आपका अट्ठाईस सौ कैलोरी आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत परिपथ की शक्ति होती है। शक्ति क्या होता है? वी आर की V square R, V square upon R की वी स्क्वायर आर आई. तो विद्युत परिपथ की शक्ति वी स्क्वायर अपॉन आर होता है, है ना, बिल्कुल। नेक्स्ट है, एम्पियर घंटा मात्रक है। एम्पियर घंटा किसका मात्रक है? शक्ति का, आवेश का, ऊर्जा का कि विभवांतर का? तो एम्पियर घंटा आवेश का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, परिपथ में दिखाई गई धारिता पर आवेश होगा। इसमें आपको आवेश निकाल लेना है, वोल्ट दिया हुआ है यहाँ पे और दो प्रतिरोध दिया हुआ है, है ना। इसमें आवेश निकाल लीजिएगा तो आवेश कितना आ जाएगा, अठारह micro coulomb. Option number A आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किरचॉफ का द्वितीय नियम है। किरचॉफ का द्वितीय नियम किस पे डिपेंड है? आवेश संरक्षण पे, ऊर्जा संरक्षण पे, कि संवेग संरक्षण पे, कि कोणीय संवेग संरक्षण पे? तो किरचॉफ का द्वितीय नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पे डिपेंड है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चित्र में दिखाए गए परिपथ में E one ten volt, E two six volt दोनों सेल बैटरी का ई एम एफ है तथा R one two ohm, R two one ohm इनके आंतरिक प्रतिरोध है। सी डी के बीच का विभवांतर क्या हो जाएगा ना, सी और डी के इन दोनों के बीच के बीच में विभवांतर आपको निकालना होगा। तो छः वोल्ट से अधिक आएगा, छः वोल्ट से कम आएगा, कि दस वोल्ट से अधिक आएगा, कि दस वोल्ट से कम आएगा। इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, छः वोल्ट से अधिक आएगा। दोनों के बीच का जो विभवांतर होगा छः वोल्ट से अधिक आएगा। नेक्स्ट है, व्हीटस्टोन सेतु से तुलना करता है। व्हीटस्टोन सेतु किसकी तुलना करता है? प्रतिरोध का, धारा का, विभवांतर का, कि सभी का? तो व्हीटस्टोन जो सेतु है वो प्रतिरोध का तुलना करता है, ऑप्शन नंबर ए।
मोबिलिटी का एसआई मात्रक है। मोबिलिटी का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर मीटर अपॉन न्यूटन, है ना। एम्पियर मीटर पर न्यूटन आपका मोबिलिटी का एसआई मात्रक हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत वाहक बल की बीमा होती है। विद्युत वाहक बल की बीमा क्या हो जाएगा? ईएमएफ का बीमा आपका हो जाएगा M L two T minus three I minus one. Option number D आपका करेक्ट हो जाएगा। चित्रानुसार जी से कोई धारा नहीं जा रही है तो ई का मान दिखाना है। जी कहाँ है? जी यहाँ पे है, तो इसे कोई भी धारा अगर प्रवाहित नहीं हो रही है तो इसमें आपका ई का वैल्यू क्या आ जाएगा? अगर गैल्वेनोमीटर से कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रही है तो सेवन पॉइंट टू वोल्ट आ जाएगा आपका। Option number C is the correct answer. Next है, दो सेलों को जिनके विद्युत वाहक बल ई वन ई टू है, आंतरिक प्रतिरोध आर वन आर टू है, तो समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तो इसका समतुल्य विद्युत वाहक बल हो जाएगा। समतुल्य विद्युत वाहक क्या हो जाएगा? E one R two plus E two R one upon R one plus R two. Option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वह, तो विद्युत हीटर में हम कौन सा यूज करते हैं, कौन सा तार यूज करते हैं? नाइक्रोम का यूज करते हैं ना, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, शोषित विद्युत ऊर्जा विभवांतर के समानुपाती होती है, विभवांतर के बीच क्रमानुपाती है कि विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है कि इनमें से कोई भी नहीं। तो शोषित विद्युत ऊर्जा जो है विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होती है, we square के प्रोपोर्शनल में होता है। नेक्स्ट है, व्हीटस्टोन ब्रिज से मापा जाता है। उच्च प्रतिरोध, निम्न प्रतिरोध, उच्च तथा निम्न प्रतिरोध के इनमें से कोई नहीं, सॉरी विभवांतर। तो इसमें से हम व्हीटस्टोन ब्रिज से क्या मापेंगे? हमेशा उच्च प्रतिरोध को मापते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दर्शाए गए नेटवर्क की सिलियाली शाखा में प्रवाहित धारा है, इसमें आपका आई का वैल्यू निकालना है ना यहाँ पे, तो देख लीजिएगा ये तो एक व्हीटस्टोन ब्रिज बन जाता है, दोनों का ओम समान है तो, तो यहाँ से आप आई का वैल्यू निकाल लीजिएगा तो कितना आएगा, zero point two ampere, option number A. Next है, चित्र में प्रतिरोध एक ओम है, सेल से जाती धारा होगी। सब ये सारा जो है प्रतिरोध सारा एक ओम दिया हुआ है और वोल्ट दिया हुआ है बीस वोल्ट, तो प्रतिरोध धारा आपका क्या हो जाएगा, अगर सबका ये समतुल्य निकालेंगे तो ये आ जाएगा चार वोल्ट, है ना, और जब उसको डिवाइड कर देंगे तो इसमें आपका पाँच एम्पियर आंसर आ जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, किलोवाट घंटा मात्रक है। किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? शक्ति का, ऊर्जा का, कि बलाघूर्ण का, कि इनमें से किसी का नहीं। तो किलोवाट घंटा ऊर्जा का मात्रक होता है, ऑप्शन बी।
नेक्स्ट है, तांबे के एक तार तथा जर्मेनियम के तार को कमरे के ताप से 80 के तक ठंडा किया जाता है, तब प्रतिरोध। टेम्परेचर अगर कम किया जाएगा तो दोनों तार का प्रतिरोध घट जाएगा कि दोनों का बढ़ेगा, कि तांबे के तार का घटेगा, जर्मेनियम का बढ़ेगा, कि जर्मेनियम का घटेगा और तांबे का बढ़ेगा। तो जर्मेनियम क्या है आपका? अर्धचालक है ना, और वो है जो चालक है, धातु है। तो इसमें क्या हो जाएगा? तांबे का तार का घटेगा और जर्मेनियम का बढ़ जाएगा। अर्धचालक है जो ताप के व्युत्क्रमानुपाती होती है, तो अर्धचालक का बढ़ जाएगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि 0.005 ओम के एक प्रतिरोध को एक मेगा ओम प्रतिरोध के समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो तुल्य प्रतिरोध होगा। तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? एक मेगा ओम से कम होगा, लेकिन 0.005 ओम से अधिक होगा, 0.005 से कम होगा कि 00.005 से अधिक और एक ओम से कम होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? तो option number B 0.005 ohm से कम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सूखे सेल का E M F one point five volt है और आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम है। यदि वह सेल एक बाहरी प्रतिरोध में एक एम्पियर की धारा भेजता है तो सेल का विभवांतर होगा। तो सेल का विभवांतर इसमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो option number B one volt, cell का विभवांतर वन वोल्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक तार में एक माइक्रो एम्पियर धारा प्रवाहित होती है। यदि इलेक्ट्रॉन का आवेश 1.6 point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन कूलम्ब हो तो प्रति सेकंड तार से प्रवाहित इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी। प्रति सेकंड तार से कितना इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होगा? जब आई दिया हुआ है और उस पर कूलम्ब भी दिया हुआ है तो इसे निकाल लेंगे तो हमारा करेक्ट ऑप्शन आएगा zero point six two five into ten के पावर थर्टीन इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट है, यदि एक साठ वाट तथा एक चालीस वाट का बल्ब श्रेणी क्रम में जोड़ दिया जाए तो साठ वाट बल्ब ज़्यादा प्रकाशित होगा, चालीस वाट का बल्ब ज़्यादा प्रकाशित होगा, दोनों एक तरह प्रकाशित होगा कि सिर्फ साठ वाट वाला बल्ब प्रकाशित होगा। दोनों को अगर श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो क्या होगा? चालीस वाट वाला बल्ब ज़्यादा प्रकाशित होगा, है ना। नेक्स्ट है, एक 0.05 ओम प्रतिरोध वाले अमीटर को 1.5 वोल्ट विद्युत वाहक बल के सेल से जोड़ा जाता है। अगर 2 एम्पियर की धारा परिपथ में बहती है तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध यहाँ से क्या आ जाएगा? Option number D 0.7 ohm. Next है, किसी धातु का ताप बढ़ने पर उसका प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है कि नियत रहता है कि इसमें से कोई नहीं। तो ताप से प्रतिरोध का अनुपात क्या होता है? समानुपाती होता है ना, और अर्धचालक से व्युत्क्रमानुपाती होता है। जब धातु का ताप बढ़ेगा तो उसका प्रतिरोध भी बढ़ेगा, लेकिन अर्धचालक का ताप बढ़ेगा तो उसका प्रतिरोध घटेगा।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन शक्ति की इकाई नहीं है? Watt, ampere volt, ohm per ampere square, ampere ohm. तो शक्ति का मात्रक इसमें से कौन सा नहीं होगा? ओम पर एम्पियर स्क्वायर। बाकी तीनों आपका शक्ति का मात्रक है, इकाई है। नेक्स्ट है, नीचे दिखाए गए परिपथ में धारा का मान क्या होगा? आर दिया हुआ है आपका, वी दिया हुआ है, तो ए यहाँ से निकाल सकते हैं, तो ये कितना आ जाएगा? Zero point one zero ampere. Option number D आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चित्रानुसार धारा आई का मान होगा। इसमें वोल्ट दिया हुआ है और आर दिया हुआ है, तो आप इसमें से आई का वैल्यू निकाल सकते हैं, तो आई का वैल्यू आपका आ जाएगा पाँच एम्पियर। नेक्स्ट है, टू ओम तथा चार ओम के दो प्रतिरोध ए तथा बी के समांतर परिपथ से होकर एक विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तो ए तथा बी में उत्पन्न ऊष्मा का अनुपात होगा। तो ऊष्मा और प्रतिरोध का एक दूसरे से क्या रिलेशन होता है? दोनों एक दूसरे का व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A two is to one. Next है, जब किसी धातु प्रतिरोध का ताप बढ़ाया जाता है तब उसकी चालकता एवं प्रतिरोधकता का गुणनफल बढ़ेगा, घटेगा कि अपरिवर्तित रहेगा कि कुछ नहीं होगा। तो जब प्रतिरोध को बढ़ाया जाएगा ताप को, तो उनके बीच में अपरिवर्तित रहेगा, प्रतिरोधकता और चालकता अपरिवर्तित रहेगा ना। नेक्स्ट है, समान लंबाई और 10 ओम के समान प्रतिरोध वाले चार तार वर्गाकार आकृति में जुड़ी है। वर्ग के दो विपरीत कोणों के बीच तुल्य प्रतिरोध है, तो दो कोणों के बीच में तुल्य प्रतिरोध आपका कितना आ जाएगा? 10 ओम आ जाएगा। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 40 वाट तथा 60 वाट के दो बल्ब श्रेणी क्रम में है तो उनमें सम्मिलित शक्ति होगी। अगर बल्ब दोनों श्रेणी क्रम में है तो दोनों को मिलाकर शक्ति क्या हो जाएगा आपका? 24 वाट हो जाएगा। वन अपॉन करके इसका ऐड कर देंगे ना, बिल्कुल। नेक्स्ट है, विद्युत धारा का मात्रक होता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? विद्युत धारा का मात्रक आपका एम्पियर हो जाएगा। Option number A is the correct. Next है, एक तार में एक माइक्रो एम्पियर धारा प्रवाहित होती है। यदि इलेक्ट्रॉन पर आवेश इतना कूलम्ब है तो प्रति सेकंड तार से प्रवाहित इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी। तो प्रति सेकंड तार से कितने इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो जाएंगे? Zero point six two five into ten के पावर नाइनटीन इलेक्ट्रॉन। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक विद्युत परिपथ में विभवांतर मापा जाता है। विभवांतर को किसमें माना मापा जाता है? वोल्ट में मापा जाता है ना। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। हाँ, ऑप्शन नंबर डी। प्रतिरोध का बीमा होता है। प्रतिरोध का बीमा इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, देखिए और बताइए। इसमें M L two T minus three A minus two आपका करेक्ट हो जाएगा। प्रतिरोध का बीमा कौन सा होता है? M L two T minus three A minus two.
नेक्स्ट है, किसी तार का प्रतिरोध आर, लंबाई एल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है, विशिष्ट प्रतिरोध रो है, तो तब इसमें कौन सा होगा, कौन सा फॉर्मूला होता है? R equal to rho L upon A होता है ना, तो उसी को घुमा फिरा के फॉर्मूला आपका ये ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आ जाएगा, R equal to rho L upon A. Next है, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक होता है। विशिष्ट प्रतिरोध का किसका एसआई मात्रक क्या होता है? ओम मीटर। विशिष्ट प्रतिरोध का बीमा होता है, तो ओम मीटर का आपका बीमा निकालना होगा तो क्या करिएगा, M L three T minus three A minus two, विशिष्ट प्रतिरोध का बीमा हो जाएगा। नेक्स्ट है, समान प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोधों को पहले श्रेणी क्रम में और फिर समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। श्रेणी क्रम के कुल प्रतिरोध तथा समांतर क्रम के कुल प्रतिरोध का अनुपात होगा। पहले उसको श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे फिर समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो दोनों का अनुपात आपका कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, एन स्क्वायर। हाँ, ये याद रखिएगा, एन स्क्वायर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आपको एक एम पी, एक ओम, एक ओम के तीन प्रतिरोध दिए गए हैं, इसे संयोजन के न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त किया। न्यूनतम प्राप्त करना होगा तो क्या करेंगे, इसको समांतर में जोड़ेंगे ना, तो वन बाई कर करके जोड़ेंगे तो इसमें न्यूनतम आपका क्या प्राप्त हो जाएगा, one by three ohm, option number D आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चार प्रतिरोध कुंडलियां जिनमें प्रत्येक का प्रतिरोध चार ओम है, समांतर क्रम में जोड़ी गई है तो संयुक्त प्रतिरोध क्या हो जाएगा, समांतर क्रम में है तो one by four, one by four करके आप ऐड कर दीजिएगा तो वन ओम आपका आ जाएगा, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि zero point zero zero five ohm के एक प्रतिरोध एक मेगा ओम के समांतर क्रम में जोड़ा गया है तो तुल्य प्रतिरोध होगा। ये क्वेश्चन तो अभी हमने शायद किया था ना कि इनमें से तुल्य प्रतिरोध कौन सा हो जाएगा, option number B zero point zero zero five ohm से कम। नेक्स्ट है, किसी सेल का विद्युत वाहक बल मापा जा सकता है। विद्युत वाहक बल को किसमें मापते हैं, तो विभव मापी द्वारा मापते हैं। आपका विभव मापी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। विद्युत वाहक बल की बीमा होती है, विद्युत वाहक बल की बीमा क्या होती है, M L two T minus two, वही जो वोल्ट का बीमा होता है। यदि 10 प्रतिरोध वाले तार की लंबाई खींचकर दुगुनी कर दी जाए तो प्रतिरोध हो जाएगा। इसमें प्रतिरोध आपका क्या हो जाएगा, दुगुना करने पर तार को खींचेगा तो एरिया भी हो जाएगा ना आपका आधा, इसमें चार ओम आपका करेक्ट हो जाएगा, चार का प्रतिरोध जो हो जाएगा चार ओम हो जाएगा।
एक सूखे सेल का विद्युत वाहक बल 1.5 वोल्ट हो और आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम है। यदि वह सेल एक बाहरी प्रतिरोध में एक एम्पियर की धारा भेजता है तो सेल का विभवांतर होगा। इसमें आपका E M F, small R और आई तीनों दे दिया है, तो फॉर्मूला से आप मालूम कर सकते हैं, उनके बीच का विभवांतर वन वोल्ट हो जाएगा। B is the correct answer. Next है, चालकों के जाल से धारा प्रवाह को समझने के लिए उपयोग होता है। तो जाल से जब धारा प्रवाह को समझना होगा तो कौन सा नियम लगाते हैं हम लोग? किरचॉफ का नियम लगाते हैं। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विद्युत प्रतिपथ किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणितीय योग होता है। सभी धाराओं का बीजगणितीय योग उसमें क्या होता है? शून्य होता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्हीटस्टोन ब्रिज का उपयोग होता है सिर्फ उच्च प्रतिरोध को मापने में, अल्प प्रतिरोध को मापने में, उच्च एवं अल्प दोनों को मापने की विभव मापी को मापने में। तो उसका प्रयोग कहाँ होता है? उच्च और अल्प दोनों प्रतिरोध को मापने में। नेक्स्ट है, चित्रानुसार धारा आई का मान होगा। ये तो हमने पहले भी किया था ना शायद, धारा आई का मान निकालने के लिए। यहाँ पे आपका दिया हुआ है टू फैराडे, अच्छा ये फैराडे दिया हुआ है और यहाँ पे आपका दिया हुआ है प्रतिरोध वोल्ट है, सॉरी वोल्ट है। तो आर यहाँ से निकाल लोगे, इन दोनों को समांतर में जोड़ोगे और फिर जो आंसर आएगा इसको श्रेणी में जोड़ दोगे और फिर आपका वोल्ट से कर लोगे तो आपका इसमें आंसर आ जाएगा वन बाई टेन एम्पियर। चालक के अंदर विद्युतीय क्षेत्र ई तथा इलेक्ट्रॉनों की शिथिलता काल टी है तो अनुगमन वेग होगा। अनुगमन वेग इसमें क्या हो जाएगा? V D equal to small E capital E T upon small M. Option number A is the correct answer. Next है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल ए वाले किसी चालक तार से प्रवाही धारा आई होती है। तो जब आई उससे धारा प्रवाहित करेंगे ए एरिया वाले से तो उसका आई क्या हो जाएगा? I equal to N E A V D. A option आपका करेक्ट हो जाएगा। यदि विद्युतीय क्षेत्र ई तथा अनुगमन वेग वी डी हो तब संचालकता होती है। संचालकता इसमें क्या हो जाएगा? वी डी अपॉन ई, बिल्कुल। नेक्स्ट है, किसी धातु के तार को गर्म करने पर उसका प्रतिरोध। धातु के तार को अगर गर्म करेंगे तो उसका प्रतिरोध बढ़ेगा, दोनों एक दूसरे का समानुपाती होता है। नेक्स्ट है, एक ओम प्रतिरोध वाले एक समरूप तार को चार बराबर टुकड़ों में काटकर उन्हें समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो संयोग का समतुल्य प्रतिरोध होगा। तो उसका समतुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा? One by sixteen ohm. Option D आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, किरचॉफ का बिंदु नियम पालन करता है। किरचॉफ का बिंदु नियम कौन सा संरक्षण का सिद्धांत पालन करता है? ऊर्जा का, आवेश का, संवेग का कि द्रव्यमान का? कौन सा संरक्षण का सिद्धांत पालन करता है? तो आवेश की संरक्षणता का सिद्धांत पालन करता है। तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट है, परिपथ का गुण जो विद्युतीय ऊर्जा को ताप में बदलता है। वैसा परिपथ का गुण जो विद्युत ऊर्जा को ताप में बदलता है उसे क्या कहते हैं? उसे प्रतिरोध कहते हैं। हाँ। नेक्स्ट है, किसी चालक में विद्युत धारा के प्रवाह का कारण है। विद्युत धारा का प्रवाह का कारण क्या हो सकता है? प्रतिरोध में अंतर होना, ताप में अंतर होना, विभव में अंतर होना, कि इनमें से कोई नहीं। तो धारा प्रवाह होता है विभव में अंतर होने के कारण। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बारह ओम प्रतिरोध का एक तार वृत्त के रूप में मोड़ा गया, व्यास के किनारे के बीच प्रतिरोध होगा। अगर वृत्त के रूप में मोड़ेंगे तो व्यास के जो बीच में किनारा में आएगा उसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तीन ओम हो जाएगा। नेक्स्ट है, समान धातु के तीन तारों का द्रव्यमान one is to two is to three के अनुपात में है तथा उसकी लंबाई थ्री टू वन के अनुपात में है, तो विद्युत प्रतिरोध का अनुपात हो जाएगा। इसमें विद्युत प्रतिरोध का अनुपात निकालना है ना, तो इसमें आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? D, twenty seven is to six is to one. Next है, किसी कार की संचायक बैटरी का ईएमएफ बारह वोल्ट आंतरिक प्रतिरोध जीरो पॉइंट फोर ओम है, इससे प्राप्त अधिकतम विद्युत धारा का मान होगा। अधिकतम विद्युत धारा इसे कितना आएगा? तो तीस एम्पियर। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो तारों ए तथा बी समान पदार्थ तथा लंबाइयों के बने हैं, ए का व्यास बी के दुगना है तो ए का प्रतिरोध बी की तुलना में होगा। ए का प्रतिरोध बी की तुलना में क्या हो जाएगा? वन बाई फोर टाइम्स हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सही है? धारा अदिश है, धारा घनत्व सदिश है, धारा सदिश है, धारा घनत्व अदिश है, कि दोनों सदिश है, कि इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए धारा अदिश है लेकिन धारा घनत्व आपका सदिश है। नेक्स्ट है, दो वोल्ट ईएमएफ का सेल जब परिपथ में जोड़ा जाता है तो पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो इसका आंतरिक ओम क्या होगा? स्मॉल are निकालना है आपको, तो निकाल लीजिएगा फॉर्मूला से, क्या आएगा? जीरो पॉइंट फोर, ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, नियत विभवांतर में किसी विद्युतीय परिपथ में प्रतिरोध को आधा कर देने से उत्पन्न ताप होगा। अगर हम प्रतिरोध को आधा कर देंगे तो ताप उसका क्या हो जाएगा? दुगना हो जाएगा ना, उसके दुगना में आ जाएगा। हाँ, तो दुगना आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि विद्युत वाहक विद्युत बल में धारा तीन परसेंट से बढ़ाई जाती है तो उसकी शक्ति, अगर धारा तीन परसेंट से बढ़ेगा तो उसका शक्ति छः परसेंट से बढ़ जाएगा।
ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक तार की लंबाई को खींचकर दुगना कर दिया जाता है। यदि खींचने के पूर्व इसका प्रतिरोध आर है तो खींचने के बाद इसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? जब खींचकर दुगना कर देंगे और पहले आर था तो बाद में इसका प्रतिरोध क्या हो जाएगा? फोर आर हो जाएगा ना, क्योंकि लंबाई तो दुगना हुआ ही, प्लस इसका एरिया भी आधा हो गया तो टू ऊपर से मल्टीप्लाई होके चार बन जाता है तो चार टाइम्स हो जाएगा। नेक्स्ट है, विभवांतर की शुद्ध माप के लिए आप किसे पसंद करेंगे? अगर हमें शुद्ध शुद्ध विभवांतर नापना है तो हम क्या यूज करेंगे? पचास ओम प्रतिरोध वाला विभव मापी, एक हज़ार ओम वाला विभव मापी, दस हज़ार ओम प्रतिरोध वाला विभव मापी कि इनमें से कोई नहीं? तो हम सबसे कम प्रतिरोध वाला विभव मापी यूज करेंगे, पचास ओम वाला विभव मापी। नेक्स्ट है आपका, यदि दो सेल जिनके विद्युत वाहक बल ई वन तथा ई टू है, इन सेलों से विभव मापी के तार का संतुलन की लंबाई वन तथा टू हो तो एल वन तथा एल टू हो तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा? इसमें E one upon E two का जो वैल्यू है L one upon L two के वैल्यू के बिल्कुल इक्वल हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इलेक्ट्रॉन वोल्ट द्वारा मापा जाता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट से हम क्या मापते हैं? आवेश को, विभवांतर को, धारा को कि किसी को नहीं? तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से इनमें से हम किसी को नहीं माप सकते हैं, तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट है, ऋणावेश का प्रवाह होता है निम्न विभव से उच्च विभव की ओर, उच्च से निम्न की ओर, कि विभव से स्वतंत्र होता है कि कहीं से नहीं? तो ऋणावेश का प्रवाह हमेशा ही होता है, किससे होता है आप बताइए? निम्न विभव से उच्च विभव की ओर होता है। नेक्स्ट है, चित्रानुसार प्रतिरोध एक्स का मान संतुलन की स्थिति में होगा। जब इसको संतुलित करेंगे तो आर का वैल्यू क्या हो जाएगा संतुलन की स्थिति में? एक्स का बताइए यहाँ से, तो इसमें आपका चालीस ओम करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ताप वैद्युत युग में प्रवाहित धारा को कहा जाता है। तो ताप वैद्युत युग्म में प्रवाहित धारा क्या होता है? सीबेक धारा, जूल धारा, पेल्टियर धारा कि इनमें से कोई नहीं? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सीबेक धारा। नेक्स्ट है, व्हीटस्टोन ब्रिज का व्यवहार किया जाता है मापने में। व्हीटस्टोन ब्रिज को किस को मापने में यूज करते हैं? तो प्रतिरोध को मापने में यूज करते हैं। ताप वैद्युत युग्म एक साधन है जो रूपांतरित करता है। ताप वैद्युत युग्म किसको किसमें बदलता है? विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में, यांत्रिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में, ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, कि इनमें से किसी को नहीं बदलता है? तो ऊष्मा ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है।
नेक्स्ट है, किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है। विशिष्ट प्रतिरोध कब बढ़ेगा? जब तापमान बढ़ाएंगे, कि जब एरिया बढ़ाएंगे, कि लंबाई घटने से, कि एरिया उसका घटने से। तो कि, किसी भी चालक का है विशिष्ट प्रतिरोधकता तापमान बढ़ाने से उसका बढ़ेगा, तापमान के समानुपाती होता है। नेक्स्ट है आपका, किसी चालक के संवहन वेग तथा आरोपित विद्युत वाहक बल ई के बीच संबंध है। तो दोनों के बीच क्या संबंध है? वीडी है जो समानुपाती होता है ई के। तो आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर की।